बदलते समय के साथ हर चीजों में बदलाओ आ जाता है इसी कड़ी में अब पाकिस्तान द्वारा पोशित आतंकी संगटनों ने भी आतंकियों की भरती के अपने ट्रेड में बदलाओ लाया है पहले आतंकी संगटन आतंकियों को भरती कराने के लिए इवाओं को मनने के बाद जन्नत की 72 हूरे और शहित का दर्जा मिलने का सजबाग दिखाया करते थे अब आतंकी आका भरती के लिए आतंकबात पर हॉलिवूड और बॉलिवूड में बने फिल्मों का सहारा ले रहे हैं इन फिल्मों में दिखाये जाने वाले आतंकी कमांडर का रॉब और रुत्वे का सजबाग दिखाते हैं और सीधे कमांडर रेंक पर नियुक्ति करने का लॉलीपॉप दिखा कर अस्थानी कश्मीरी इवाओं को आतंकी बना रहे हैं इसका खुलासा हाली में हिंदुस्तानी सेना द्वारा पकड़े गए इन आतंकीयों ने खुद की है कश्मीरी इवाओं को कमांडर रेंक का सजबाग दिखाकर आतंकी संगठन उन्हें आतंकबादी बना रहे हैं कमांडर रेंक का रॉब और रुद्वा पाने के चक्रविव में पसकर कश्मीरी इवा आतंकी गहरी खाई में खुद अपने आपको ढखेल रहे हैं यही वज़ा है कि हिंदोस्तानी सेना द्वारा मारे जाने वाले आतंकियों में हर दूसरा आतंकी कमांडर रैंक का होता है सुरक्षा अधिकारियों के बकोल कमाडर रैंक पर आतंकी गूट में भरती होने के बाद जब सचाई सामने आती है तो भरती होने वाला युवा सिर्फ माता पीट करना जाता है गिरफतार किये गए उन इवाओं ने इसकी पूष्टी की है जो मा की पुकार पर वापस लोटाए एक वापस लोटने वाले आतंकी इवा के बकोल उसे तो डिविजनल कमांडर बनाया गया था और उसके साथ काम करने वाले दो अन्य आतंकी इवा भी डिविजनल कमांडर थे इस सच्चाई के बाद उसे उन सजबागों की हकीकत दिखाई दी जिनको आधार बनाकर वा आतंकी गुट में शामिल हुआ था आतंकी बनने का जुनुन कहली जिए या फिर बर्गलाय जाने का क्रम कश्मीर में जारी है इस क्रम में वर्ष 2018 में 246 आतंकी मारे गया थे जिन में 160 अस्थानी थे और सभी को कमांडर बनाया गया था इस साल भी 190 आतंकी मारे गया थे तथा 135 आतंकवाद की राव पर चले गया उन्हें भी कमांडर बना दिया गया था एक समय था जब एक आतंकी कमांडर के साथ दर्जोनों दूसरे आतंकी काम करते थे और अब हालात यह है कि 2-5 आतंकियों के गूट में सभी कमांडर है अकसर इन तथा कतित कमांडरों के बीच टकराव की इस्तिती भी आ जाती है और वे एक दूसरे पर हमले करने के साथ ही एक दूसरे के कामों में टांग भी अड़ा देते हैं डारेक्ट भरती हुए कमांडरों के प्रती एक खास और चौकाने वारी बात तो यह थी कि सक्तिक के कारण वे सीमा पार प्रसिछन के लिए नहीं जा पाते थे और कश्मीर में ही एक दो दीनों की ट्रेनिंग के बाद उन्हें सुरक्षा बनों के हातों मरने के लिए छोड़ दिया जाता था हर देश पाकिस्तान से साथी साथ पाकिस्तान में जो आतंग बाद है उनसे छुटकारा पाना चाहता है अगर आपको हमारी व्यूज अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकोन दवाना बिल्कूल भी ना बुले जिसे कि आपको देश और दुम्या की सारी खबर मिलती रहे